सुनो ध्यान से, ये एक वायदा है कि धर्मी का वंश बचाया जाएगा, पर यह वायदा अपने आप पूरा नहीं होता। या तो मुझे आपके लिए खड़े होना है, या आपको अपनी प्रतिज्ञा के लिए खड़े होना है। हालेलुया। और बाइबल कहती है, इसहाक रोज शाम को इस ध्यान के साथ कि परमेश्वर का वचन कहता है, उसने वायदा किया था मेरे बाप को कि मैं तेरे वंश को ये सब आशीष दूंगा। शाम को वचन पे ध्यान करने के लिए, मेडिटेट करने के लिए, क्योंकि शैतान के क्वेश्चन, जिंदगी के चैलेंज इतने थे कि अगर वो शाम को वचन पे ध्यान करने के लिए ना जाता तो बहकता, दूसरी शादी करता या परमेश्वर के प्लान को मिस कर देता, उसे मिस कर देता, उसे खराब कर देता, जिस तरह बहुत सारे विश्वासी आज कर देते हैं। याद रखो, परमेश्वर के साथ पास कोई ए प्लान और बी प्लान नहीं है। उसके बाद ओनली ए प्लान है, उसके बाद एक ही प्लान है। अगर उसे मिस कर दोगे, खराब कर दोगे, तो बी प्लान की तरफ आप जाओगे। उसके बाद एक ही प्लान है जो आपको ब्लेस करने का है, एक ही प्लान है जो आपको ऊंचा करने का है, एक ही प्लान है जो आपको सिर बनाने का, पूंछ नहीं। लेकिन उस प्लान को पूरा करने के लिए वो आपकी कोऑपरेशन चाहता है। हालेलुया। अब मुझे ये तो समझ आ रही है कि मैंने वचन पे ध्यान लगाना है, क्योंकि जो आउटकम जो परमेश्वर मेरे अंदर से निकालना चाहता है वो तभी बाहर आ सकता है अगर मैं मेडिटेट करने वाला इंसान हूं तो। सिर्फ संडे 45 मिनट सरमन सुनने से आपकी लाइफ चेंज नहीं होगी। आप जैसे आए हो वैसे वापस चले जाओगे, उल्टा आपका विश्वास कम होना शुरू हो जाएगा। लेकिन जब आप वचन पे मनन करोगे, उसे अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाओगे, अपने अंग अंग बना लोगे, उसको मनन करोगे 24 घंटे, वो वचन आपकी लाइफ में पूरा होना शुरू होगा। और बाइबल कहती है रात शाम को वो रोज वचन पे ध्यान लगाने के लिए जाता था, इसलिए नहीं कि उसे आशीष चाहिए। वो बहुत अमीर था, बहुत आशीषित था, इतना आशीषित था कि गवर्नमेंट से भी ज्यादा पैसा उसके पास था। पर बाइबल कहती रात को शाम को वचन पे ध्यान लगाने के लिए वो जाता था। अगर आज आप इस वचन पे ध्यान लगाएं, अगर जो परमेश्वर आपको बोलना चाहता है, अगर आप ध्यान से उसे सुने, मैं आपको प्रोफेटिक वर्ड देता हूं, आपकी लाइफ सेम नहीं रहने वाली।